नमस्कार दोस्तों जानी केसे में आपका स्वागत है हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सबी फीडियो की नॉटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहल हल्दी अपने एंटिसेप्टिक और एंटिबायोटिक गुनों के लिए जानी जाती है और दूद कैल्शियम का स्रोत होने के साथ ही शरीर और दिमाग के लिए अमरूत के समान है लेकिन जब दोनों के गुनों को मिला दिया जाए तो यह मेल आपके लिए और भी बहतर साब होता है दूद के साथ हल्दी का सेवन एंटिसेप्टिक और एंटिबायोटिकल होने के कारद तोचा की समस्याव जैसे इंफेक्शन खुजिली मुहा से के बैक्टिरिया को धीरे-धीरे खतम कर देता है इससे आपकी तोचा साफ और स्वस्त और चमकदार दिखाई देती है आपको शाहिद मालूम ना हो लेकिन हल्दी का दूद लिवर के लिए काफी उपयोगी है अगर इसे डाइट का हिस्सा बनाय जाए तो फैटी लिवर या लिवर सीरोसीस जैसी बीमारियों से सोयम को सुरुक्षित किया जा सकता है ऐसा हल्दी के डिक्टो फाइनिंग गुन के कारण होता है जो हानेकारक रक्रसाइनों से लिवर को प्रभवित नहीं होने देता दूद में कैल्शियम होने के कारण यहां हड्डियों को मजबूत बनाता है और हल्दी के गुनों के कारण रोप्रतिरोधक शम्ता में रूधी होती है इससे हड्डी समंदित अन्य समस्याव से चुटकरा मिलता है और अस्टोरोपोरोसीस में कमी आती है सर्दी जुखां या कफ होने पर हल्दी वाले दूद का सेवन अत्यधिक लाबकारी सावित होता है इससे सर्दी जुखां ओठी होता है साथी गरम दूद के सेवन से फेप्रो में जमा हुआ कफ भी निकल जाता है सर्दी के मोसम में इसका सेवन आपको स्वस्त बनाय रखने में मदद करता है